इस टाचू अब लिबर्टी न्यूयर्क हारबर के पास एक सोटे से टापू पर बनी एक विसाल परतिमा है जो अपने एक हाथ में मसाल और दूसरे हाथ में एक किताब लिये खड़ी है इस परतिमा को सन 1860 में फ्रांस ने अमेरिका को अपनी मित्रता का परतीक के रूप में भेंट किया था इस टाचू अब लिबर्टी को बनाने में लगभग 9 साल से ज्यादा का समय लगा था इसके कुछ भाग प्रांस में बने थे जिसमें इसका सिर्वी सामिल है आधार से लेकर मूर्ती की विसाल सिगर तक उंचाई 307 फिट है जो कि लगभग 93 मीटर है परतिम परतिमा के ताज से जो साथ नुकिली कीले निकली हुई है वो संसार के साथों महाद्यूपों को दर्शाती है मिसाल को 1984 में तामे की एक मिसाल के साथ बदल दिया गया था जिस पर 24 किलो सोने का पत्रा चड़ा हुआ है इस परतिमा के बाए हाथ में एक किताब है जिस पर अ आइसलेंड कहा जाता है 1956 से पहले इस टाबू को बैडलूज आइलेंज कहा जाता था इस टैचू अब लेबर्टी का बाहरी भाग तामे से बना है मूर्ति की उंचाई होने के कारण कई बार आकासी बिजली भी यहां पर टकराती है साल 1929 और साल 1932 में दो लोग इस मूर्त प्रक से ज़्यादा लोग इस टैचू अब लिबर्टी की यात्रा करते हैं 28 अक्टूंबर 2016 को यह मूर्ति का 130 जनम दिन था